Hello everyone, welcome back to my channel. I am Renu और आज हम अपनी JEETO NEET KO सीरीज़ में डिस्कस करने वाले हैं Chromosomes के बारे में डिटेल में। इसके बारे में आप न्यूक्लियस वाले वीडियो में भी देख चुके हैं, लेकिन यहाँ हम उसका थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे। एक्चुअल में Chromosomes बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं किसी भी सेल के लिए, और हम ये कह सकते हैं कि हेरिडिटरी करेक्टर्स जो ट्रांसफ़र होते हैं वो Chromosomes का उनके अंदर बहुत बड़ा रोल होता है। तो यहाँ पर आइए हम डिस्कस, आइए सबसे पहले हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं एक्चुअली कि Chromosomes को डिस्कवर किसने किया था। ये तो आप जानते ही हैं कि स्टेन्ड जो बॉडी आपको दिखाई देती है न्यूक्लियस के अंदर, वो स्टेन्ड जो पार्ट है या कलर्ड पार्ट जो आपको दिखाई दे रहा है उसको हम क्रोमेटिड कहते हैं, और वो कॉइल्ड फॉर्म में आपको अनडिवाइडेड सेल के अंदर या इंटरफेज न्यूक्लियस के अंदर दिखाई देता है, और जब सेल डिवाइड करती है तब वो Chromosomes में कन्वर्ट हो जाता है। हम यहाँ पर बात करें कि उसको डिस्कवर किसने किया था, सबसे पहले हॉफमिस्टर ने 1848 में इसको डिस्कवर किया था और उनको डिस्क्राइब किया गया स्ट्रॉसबर्गर के थ्रू 1875 में। एंड ये नेम जो आप दिया गया है Chromosomes, ये दिया वाल्डे, वाल्डेयर ने 1888 में। ठीक है, तो Chromosomes को हम किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं, देखिए हर वर्ड जैसा कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, आपकी जो साइंस है या आपकी जो बायोलॉजी है वहाँ पर हर वर्ड दो वर्ड से मिलके बना है, उनको अगर हम तोड़ देते हैं तो हमारा मीनिंग वहाँ पर निकल आता है। Chromosomes को अगर हम डिवाइड करते हैं तो क्रोमा प्लस सोमा, ठीक है, तो क्रोमा जैसा कि आपको मालूम है कलर्ड, क्रोम वर्ड कहाँ से आ रहा है, कलर्ड से आ रहा है, सोमा मीन्स होता है बॉडी। तो कलर्ड बॉडी जो आपको दिखाई देती है या स्टेन्ड बॉडी जो आपको दिखाई देती है न्यूक्लियस के अंदर, उनको हम Chromosomes कहते हैं। इंटरफेज न्यूक्लियस की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर आपको Chromosomes क्लियरली दिखाई नहीं देते हैं, वो एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर की फॉर्म में आपको दिखाई देता है और उसको हम कहते हैं क्रोमेटिन मटेरियल। ये आप सब लोग जानते हैं। यहाँ पर देखिए ये जो थ्रेड जैसी स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रही है, ये सारी जो स्ट्रक्चर है ये क्या कहलाती है, this is called chromatin material. Chromatin actual में एक लूज एंड इनडिस्टिंक्ट नेटवर्क है जो कि न्यूक्लियोप्रोटीन फाइबर्स का बना होता है। किससे बना होता है? न्यूक्लियोप्रोटीन फाइबर्स से बना होता है। अभी हम देखेंगे आगे कि इसकी स्ट्रक्चर क्या होती है। And at the time of cell division, जब भी सेल डिवीजन होता है इंटरफेस में ये दिखाई देता है, लेकिन सेल डिवीजन के टाइम पर ये क्रोमेटिन नेटवर्क जो होता है ये कंडेंस हो जाता है और Chromosomes का फॉर्मेशन होता है या Chromosomes आपको दिखाई देने लगते हैं। विजिबल कब होते हैं chromosomes? At the time of cell division. जब सेल डिवीजन की कंडीशन में आती है उस वक्त ये क्रोमेटिन मटेरियल कंडेंस हो जाता है और Chromosomes का फॉर्मेशन करता है। Chromosomes इंपॉर्टेंट क्यों होते हैं? क्योंकि Chromosomes के ऊपर जीन्स प्रेजेंट होते हैं and they are the hereditary centre of या आप कह सकते हैं कि they contain hereditary information of the cell. ये जो भी पास ऑन होता है one generation to next generation hereditary information, उसको कन्वे करने में क्रोमोसोम का एक बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि जीन्स यहीं पर प्रेजेंट होते हैं। इनके बारे में भी आप थोड़ा सा पढ़ चुके हैं, आप ट्वेल्थ क्लास में इसके बारे में बहुत डिटेल में स्टडी करेंगे, जीन्स क्या होते हैं और उनका किस तरह का रोल होता है। जेनेटिक्स में आप पढ़ेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है जेनेटिक्स का। अब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं क्रोमोसोम जो कि कंडेंस्ड हो गए, उसको हम किस तरह से देखें या वो किस तरह से बने हुए होते हैं। तो अगर हम क्रोमेटिन की बात करते हैं तो एक्चुअली हमने अभी पढ़ा कि chromatin is a new fibre of nucleoprotein. Chromatin जो है वो न्यूक्लियोप्रोटीन से बना हुआ एक फाइबर होता है। तो actually chromatin is made up of DNA, histone protein and non histone protein के साथ साथ आरएनए से भी बना होता है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ डीएनए से ही मिलके बना है या सिर्फ हिस्टोन प्रोटीन प्रेजेंट है। डीएनए के साथ साथ histone and non histone protein और साथ में आरएनए भी उसमें प्रेजेंट होता है। तो क्रोमेटिन जिससे बना है उसी से क्रोमोसोम भी बने हैं। तो आप कह सकते हैं chromosome made up of DNA, histone, non histone protein and also RNA. Darkly stained bodies के रूप में आपको दिखाई देता है ड्यूरिंग द सेल डिवीजन. और उसके अलावा अगर हम एक सिंगल ह्यूमन सेल की बात करें तो एक सिंगल ह्यूमन सेल में टू मीटर लॉन्ग डीएनए प्रेजेंट होता है। अगर हम उस कॉइल्ड पार्ट को खोल देते हैं जो कि क्रोमेटिन की फॉर्म में होता है, और अगर उसको हम ये जो आपका पार्ट प्रेजेंट है न्यूक्लियस के अंदर, इसको अगर आप देखें खोल के तो ये टू टू मीटर लॉन्ग एक पार्ट बन जाता है, लंबी एक स्ट्रक्चर आपको दिखाई देती है। और ये जो स्ट्रक्चर है या ये टू मीटर लॉन्ग डीएनए जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है 46 Chromosomes के अंदर। ये आपको मालूम होना चाहिए, आ, वैसे तो मालूम होगा ही नहीं है। तो फिर हम ये देखते हैं कि ह्यूमन बींग्स के अंदर नंबर ऑफ Chromosomes कितने होते हैं, 46 नंबर ऑफ Chromosomes होते हैं। और अगर हम पेयर्स में बात करते हैं तो हम कह सकते हैं 23 पेयर्स ऑफ Chromosomes प्रेजेंट होते हैं ह्यूमन बीइंग्स के अंदर। ठीक है, अब यहाँ पर अगर हम नंबर्स की बात करते हैं तो ह्यूमन बीइंग्स में जैसे कि हम बात कर रहे हैं 46 नंबर ऑफ Chromosomes होते हैं या 23 पेयर्स ऑफ Chromosomes होते हैं। डिफरेंट एनिमल्स में, डिफरेंट प्लांट्स में या हर डिफरेंट इंडिविजुअल जो भी है या डिफरेंट जो स्पीसीज हैं उन सब के अंदर different number of chromosomes present होते हैं, लेकिन वो फिक्स्ड होते हैं फॉर ए पर्टिकुलर स्पीसीज।
जैसे कि ह्यूमन बींग्स की अगर हम बात कर रहे हैं तो होमोसेपियंस उनको कहा जाता है। तो इस पर्टिकुलर स्पीसीज के लिए 46 नंबर ऑफ Chromosomes हैं। इसी तरह से अगर हम और डिफरेंट इंडिविजुअल्स की बात करते हैं या डिफरेंट स्पीसीज की बात करते हैं तो वो सारी स्पीसीज एक पर्टिकुलर स्पीसीज के लिए नंबर फिक्स है, लेकिन डिफरेंट इंडिविजुअल्स के लिए वो डिफरेंट होता है। जैसे हम यहाँ पर देखें ह्यूमन बींग्स में 46 नंबर ऑफ Chromosomes होते हैं। ड्रोसोफिला जो कि एक फ्लाई होती है जिसको हम फ्रूट फ्लाई भी कहते हैं, उसमें 8 नंबर ऑफ Chromosomes होते हैं एंड बटरफ्लाइज में इनका नंबर 380 होता है। ठीक है, पेयर्स अगर आप देखें तो आप इनको कन्वर्ट कर सकते हैं। ह्यूमन बींग्स में 23 पेयर्स हैं तो ड्रोसोफिला में 4 पेयर्स हैं और इसी तरह से बटरफ्लाइज में भी आप पेयर काउंट कर सकते हैं। तो 380 टोटल नंबर ऑफ काउंट होता है Chromosomes का। साइज की अगर हम बात करें तो डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के अंदर डिफरेंट डिफरेंट साइज के होते हैं ये, ठीक है, इसलिए इनका साइज कोई फिक्स नहीं है। अब हम बात करने वाले हैं, आइए अब हम बात करते हैं Structure of chromosome. Actually chromosome का स्ट्रक्चर क्या होता है तो उसके एक एक पार्ट के को हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। हर Chromosomes सेंट्रली यानी कि Chromosomes के बीच में अगर आप देखें तो एक कंस्ट्रक्टेड पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, इट इज कॉल्ड सेंट्रोमियर। इसको हम कहते हैं सेंट्रोमियर। ये देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो ये एक दूसरा कंस्ट्रक्शन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। एक्चुअल में ये सबके अंदर प्रेजेंट नहीं होता है सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन, इसलिए हमने यहाँ पर इसको डिस्कस नहीं किया है। ये जिन Chromosomes के अंदर प्रेजेंट होता है उनको सेटेलाइट सेट Chromosomes कहते हैं और इस पोर्शन को सैटेलाइट कहा जाता है। लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे सिर्फ प्राइमरी कंस्ट्रक्शन की, जो कि इसके सेंटर में प्रेजेंट है और उसको हम क्या कहते हैं, सेंट्रोमियर कहते हैं। सेंट्रोमियर के साइड में यहाँ पर डिस्क जैसी स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होती हैं हर दोनों की साइड में, और ये जो डिस्क शेप्ड स्ट्रक्चर होती है इसको हम क्या कहते हैं, काइनेटोकोर कहते हैं। क्या कहा जाता है इसको, काइनेटोकोर कहा जाता है। और ये जो काइनेटोकोर होते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं at the time of cell division, क्योंकि स्पिंडल फाइबर्स जब जुड़ते हैं किसी भी Chromosomes के साथ अटैच होते हैं तो वो सेंट्रोमियर से अटैच नहीं होते हैं, वो काइनेटोकोर से अटैच होते हैं। तो इट इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। कहाँ पर अटैच होते हैं स्पिंडल फाइबर्स, काइनेटोकोर से अटैच होते हैं, नॉट सेंट्रोमियर। हर सेंट्रोमियर क्योंकि बीच में कंस्ट्रक्शन हो रहा है तो हर सेंट्रोमियर दो क्रोमेटिड्स होल्ड करता है, या आप ये कह सकते हैं कि अगर हम इसको इस तरह से देखें यहाँ से, तो हर सेंट्रोमियर कितने क्रोमेटिड हो गए, दो क्रोमेटिड्स हो गए, यानी इसकी जो आर्म्स होंगी उनको हम क्या कहेंगे, क्रोमेटिड्स कहेंगे, ठीक है। और ये दोनों जो क्रोमेटिड्स होते हैं एक ही क्रोमोसोम के दो जो पार्ट हैं जो कि सेंट्रोमियर पर जुड़े हुए होते हैं वो क्या कहलाते हैं? सिस्टर क्रोमेटिड्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सिस्टर क्रोमेटिड्स, क्योंकि उनका ओरिजिन सेम है। कहाँ से जुड़े हुए हैं? एक ही सेंट्रोमियर से जुड़े हुए हैं और दो पार्ट हो रहे हैं, उनको हम क्या कह रहे हैं? Each chromatid is known as sister chromatid. एक ही क्रोमोसोम के दो पार्ट, अगर हम इसको ऐसे वर्टिकली डिवाइड कर देते हैं तो हर जो पार्ट है वो एक सिस्टर क्रोमेटिड कहलाता है। ठीक है, अब ईच क्रोमेटिड, हर क्रोमेटिड जो है उसके पास दो आर्म्स हो गए, एक ये वाला आर्म और एक ये वाला आर्म। ठीक है, तो ये जो नीचे वाला आर्म है इसको हम नाम दे रहे हैं क्यू, और ये ऊपर वाला है इसको हम कहते हैं पी। तो P referred as short arm and Q referred as long arm. ठीक है, अभी हम देखेंगे शॉर्ट एंड लॉन्ग ये कब होते हैं। तो P is referred short arm and Q referred for long arm. ये क्वेश्चन नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ये पूछ लिया गया है अभी लास्ट ईयर, मतलब पिछले पी वाई क्यूज अगर आप देखेंगे तो वहां आपको मिलेगा। Short arm is named as P arm and long arm is named as Q arm. ठीक है, सिस्टर क्रोमेटिड के दोनों आर्म्स को पी एंड क्यू आर्म के नाम से जाना जाता है, या हर क्रोमेटिड के पास दो आर्म्स होते हैं, एक कहलाता है पी आर्म जो कि शॉर्ट आर्म है, एक कहलाता है क्यू आर्म जो कि लॉन्ग होता है। अब देखिए, ये एक ही, अगर हम क्रोमोसोम की बात कर रहे हैं तब उसके क्रोमेटिड सिस्टर क्रोमेटिड कहलाते हैं, लेकिन अगर दो होमोलोगस Chromosomes हैं, होमोलोगस Chromosomes क्या होते हैं? जो बिल्कुल सिमिलर होते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने दो Chromosomes आपको शो किए हैं, बिल्कुल सिमिलर हैं स्ट्रक्चर में, और उनकी जो आप देखें कि सब कुछ उनका सिमिलर है। ऐसे जो Chromosomes होते हैं ना जिनके ऊपर जीन्स का अरेंजमेंट या जिनके ऊपर जिनका जो स्ट्रक्चर है बिल्कुल सिमिलर होता है, उनको हम क्या कहते हैं? होमोलोगस Chromosomes कहे जाते हैं। क्या कहलाते हैं ये? होमोलोगस Chromosomes. हर होमोलोगस Chromosomes के अगर दो क्रोमेटिड्स की हम बात करें तो देखिए एक आर्म ये वाला और एक आर्म ये वाला, क्या ये दोनों सिस्टर कहलाएंगे? नहीं कहलाएंगे। तो इनको हम क्या कहते हैं? होमोलोगस Chromosomes, जो कि बिल्कुल एक जैसे डिजाइंड होते हैं, बिल्कुल एक ही जैसे उनके ऊपर जीन्स का अरेंजमेंट होता है, बिल्कुल सिमिलर दिखाई देते हैं। ऐसे Chromosomes को हम होमोलोगस Chromosomes कहते हैं। और इनके जो क्रोमेटिड्स हैं उनको कहा जाता है नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स, यानी वो सिस्टर नहीं है, एक ही जगह से नहीं हो रहे हैं वो, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स। अब आपको समझ आ गया होगा सिस्टर क्रोमेटिड्स क्या होते हैं और नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स क्या होते हैं। सिस्टर क्रोमेटिड्स एक ही क्रोमेटिड के, एक ही क्रोमोसोम के दो क्रोमेटिड्स को हम कहते हैं सिस्टर क्रोमेटिड। और अगर दो होमोलोगस Chromosomes आपके पास हैं और उनके जो क्रोमेटिड्स हैं उनको हम कहेंगे non sister chromatids. I hope it is clear.
अब हम बात करने वाले हैं कि Chromosomes को हम किस तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं। तो on the basis of position of centromere chromosomes can be classified into four types. जो भी Chromosomes हैं उनको हम फोर डिफरेंट टाइप्स में क्लासिफाई कर सकते हैं, मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक और एक्रोसेंट्रिक एंड टीलोसेंट्रिक। इसके अलावा हम उनके फंक्शंस के बेसिस पर भी क्रोमोसोम को टू टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं, यानी कहाँ पर सिचुएट हैं, उनका क्या फंक्शन होता है उसके बेसिस पर भी, है ना, फंक्शंस के बेसिस पर और उनकी पोजीशन के बेसिस पर कहाँ प्रेजेंट है, यानी उनकी जो प्लेस है वो कहाँ पर है उसके बेसिस पर हम उनको टू टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक कहलाते हैं ऑटोसोम्स और दूसरे कहलाते हैं सेक्स Chromosomes. अब देखिए इनमें क्या डिफरेंस होता है, एक तो कहलाते हैं ऑटोसोम्स, दूसरे कहलाते हैं सेक्स Chromosomes. तो सेक्स डिटर्मिनेशन जो होता है वो सेक्स Chromosomes के थ्रू होता है, वेदर द ऑर्गेनिज्म में बी फीमेल और मेल, ये डिटरमाइन करता है सेक्स क्रोमोसोम। सेक्स क्रोमोसोम कहाँ प्रेजेंट होते हैं? रिप्रोडक्टिव सेल्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। कहाँ प्रेजेंट होते हैं? रिप्रोडक्टिव सेल्स के अंदर। तो ऐसे Chromosomes जो कि सेक्स डिटर्मिनेशन में हेल्प करते हैं उनको हम सेक्स Chromosomes कहते हैं। और अगर ह्यूमन बींग्स के अंदर हम बात करें तो one pair of chromosome sex chromosome कहे जाते हैं, यानी जो 23 पेयर्स हैं उसमें से one pair decide sex of organism. ठीक है, तो 23 पेयर्स में से वन पेयर जो होता है उसको हम सेक्स क्रोमोसोम कहते हैं। और ये मेल और फीमेल में अलग अलग होते हैं। और कैसे होते हैं? फीमेल्स की अगर हम बात करें तो फीमेल में ट्वेंटी थर्ड पेयर जो Chromosomes का होता है वो एक्स एक्स से डिनोट किया जाता है। और मेल्स की अगर हम बात करते हैं तो वो डिनोट किया जाता है एक्स एंड वाई से। ठीक है, यहाँ डिफ्रेंशिएशन है और यही डिफ्रेंशिएशन ये शो करता है या ये डिटरमाइन करता है whether the newborn is male और फीमेल। सेक्स डिटर्मिनेशन ये आप क्लास टेंथ में पढ़ चुके हैं। फिर भी मैं आपको बता दूं कि Y chromosome is responsible for maleness. जो मेल हैं उनके अंदर एक्स एंड वाई जो पेयर है जिसको हम सेक्स क्रोमोसोम कहते हैं उसमें से वाई जो है that is responsible for maleness. Clear? अब हम बात करने वाले हैं ऑटोसोम्स की। तो रेस्ट ऑफ द बॉडी, जो भी बॉडी के जितने भी सेल्स होती हैं, सोमेटिक सेल्स जिनको कहते हैं, जितनी भी सोमेटिक सेल्स होती हैं बॉडी सेल्स को क्या जाता, कहा जाता है? सोमेटिक सेल्स कहा जाता है। तो ऐसी सेल्स जो कि पूरी बॉडी के अंदर प्रेजेंट होती हैं, उनमें जो Chromosomes प्रेजेंट होते हैं वो ऑटोसोम्स कहलाते हैं। ठीक है, वो नॉर्मल Chromosomes होते हैं, वो आपकी आ, और डिफरेंट जो बॉडी के स्ट्रक्चर हैं उनको गवर्न करते हैं, जैसे कि हाइट है, हेयर है, कलर है, आईज हैं, स्किन कलर है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो डिटरमाइन करते हैं ऑटोसोम्स। लेकिन सेक्स Chromosomes जो होते हैं वो सिर्फ रिप्रोडक्टिव सेल्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। कहाँ प्रेजेंट होते हैं? रिप्रोडक्टिव सेल्स के में प्रेजेंट होते हैं और वो डिसाइड करते हैं whether the organism may be male और फीमेल। क्लियर? ये आपको फंक्शन के बेसिस पर समझ आ गया होगा। यहाँ पर हम बहुत ज़्यादा डिटेल इनके बारे में नहीं पढ़ेंगे, ये मैंने आपको इतना बता दिया है। अभी हम डिस्कस करेंगे metacentric, sub metacentric, acrocentric and telocentric क्या होते हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करें मेटासेंट्रिक की, तो सेंट्रोमियर अगर बिल्कुल मिडिल में प्रेजेंट होता है तो दोनों आर्म्स जो होते हैं ये पी एंड क्यू ये इक्वल होते हैं, और जब पी एंड क्यू इक्वल हैं तो वो मेटासेंट्रिक कंडीशन होती है। सेंट्रोमियर बिल्कुल कहाँ प्रेजेंट होता है? मिडिल में प्रेजेंट होता है, पी और क्यू इक्वल हो जाते हैं। इस तरह का जो कॉम्बिनेशन है, <laughs> इस तरह का जो क्रोमोसोम है वो मेटासेंट्रिक कहलाता है। सब मेटासेंट्रिक की अगर हम बात करें तो सेंट्रोमियर स्लाइटली दूर हो जाता है मिडिल पार्ट से, यानी कि थोड़ा सा ऊपर चला गया। ये देखिए दिस वन, इसमें क्या हो गया, शॉर्ट आर्म हो गया और एक लॉन्ग आर्म हो गया। तो एक P एंड एक Q, लेकिन एक शॉर्ट हो गया दूसरा लॉन्ग हो गया, तो P is shorter than Q। ठीक है, मिडिल से थोड़ा सा ऊपर चला जाएगा और एक एक शॉर्ट और एक लॉन्ग आर्म फॉर्म करेगा। उस कंडीशन को हम कहते हैं सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम, या इस तरह के Chromosomes को सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम कहा जाता है। Metacentric and sub metacentric, I think आपको ये डिफरेंस समझ आ गया होगा। मेटासेंट्रिक में P एंड Q इक्वल होते हैं, सब मेटासेंट्रिक में P स्मॉल होता है और Q जो होता है वो थोड़ा लॉन्ग होता है। एक्रोसेंट्रिक की अगर हम बात करें तो एक्रो, एक्रो का मतलब होता है थोड़ा सा और ऊपर चला गया वो, क्लोज टू द एंड. ठीक है, एक्रोसेंट्रिक की अगर हम बात कर रहे हैं तो थोड़ा और ऊपर वो शिफ्ट हो जाएगा, तो क्लोज टू द एंड चला जाएगा, situated close to its end. तो फिर क्या होगा, एक एक्सट्रीमली शॉर्ट हो जाएगा P और एक बहुत लॉन्ग हो जाएगा।
दिस वन, ये पी हो गया और ये क्यू हो गया। तो ये जो कंडीशन होगी इसको हम क्या कहेंगे, एक्रोसेंट्रिक कहेंगे। टीलोसेंट्रिक की बात करें तो जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, एक्रो का मतलब, मतलब होता है टर्मिनल एंड की तरफ जा रहा है, लेकिन टीलोसेंट्रिक में बिल्कुल टर्मिनल एंड पे पहुँच जाता है। और इस कंडीशन में देखिए tail, T, T for tail आप याद रखिए, टी फॉर टर्मिनल भी आप याद रख सकते हैं। तो टर्मिनल एंड पर अगर पहुँच गया, बिल्कुल लास्ट एंड पर पहुँच गया, तो दोनों जो शेप है वो क्या होगी, बहुत ही छोटा होगा, डॉट लाइक आपको दिखाई देगा, और इस तरह की जो स्ट्रक्चर होगी वो इस तरह से आपको दिखाई देगी। ठीक है, तो इस तरह का जो, अ, क्रोमोसोम होता है उसको हम टीलोसेंट्रिक कहते हैं। I hope it is clear. अब हम बात करने वाले हैं कि सैटेलाइट क्या है। तो कुछ, अ, जो Chromosomes होते हैं उनके अंदर सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन देखने को मिलता है। और जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि प्राइमरी तो सबके अंदर होता है, लेकिन सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन सिर्फ कुछ ही Chromosomes में होता है, सबके पास नहीं होता है। This is non staining part, stain नहीं होता है ये। और ये जो कंस्ट्रक्शन है वो इस तरह से आपको दिखाई देगा। देखिए, एक तो आपको ये सेंट्रोमियर दिखाई दे रहा है मिडिल में, फर्स्ट प्राइमरी कंस्ट्रक्शन कहेंगे इसको हम, और दूसरा जो रीजन दिखाई दे रहा है वो टीलोमियर की साइड में चला जाता है। और इन दोनों के बीच का जो रीजन है ये क्या होता है, ये टीलोमियर कहलाता है, सबसे अपर पार्ट। टीलोमियर और सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन के बीच का जो पार्ट है उसको हम क्या कहते हैं, सैटेलाइट कहते हैं। और इस सैटेलाइट की वजह से ऐसे Chromosomes को हम सैटेलाइट क्रोमोसोम कहते हैं। क्लियर? आई थिंक ये आपको क्लियर हो गया होगा। सैटेलाइट, सैटेलाइट Chromosomes कौन से होते हैं, जिनके अंदर सैटेलाइट एरिया प्रेजेंट होता है। एंड सैटेलाइट क्या है, जब किसी भी क्रोमोसोम में सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन प्रेजेंट होता है तो टीलोमियर और सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन के बीच वाला जो पोर्शन होता है उसको हम सैटेलाइट कहते हैं। I hope it is clear. ये सैटेलाइट वाला जो पार्ट है उसमें कहीं कोई प्रॉब्लम आपको होनी नहीं चाहिए। It is, I, I hope very clear it is. ऐसे Chromosomes को क्या कहेंगे हम, सैटेलाइट Chromosomes कह देंगे। ठीक है, तो इस तरह से ये Chromosomes वाला पार्ट हम यहीं पर, आ, ख़त्म करते हैं। आई होप ये आपको पसंद आया होगा, और अगर आपको ये पसंद आया तो प्लीज़, आ, इसको सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और लाइक भी करिए। Thanks for watching this video.